Hello friends, welcome to Grewal tutorial. आज हम B Ed second year paper one knowledge and curriculum का नेक्स्ट पार्ट करने जा रहे हैं। लास्ट पार्ट के अंदर हमने थ्योरी ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म के बारे में स्टडी किया था। इस पार्ट के अंदर हम ब्रूनर डिस्कवरी लर्निंग थ्योरी के बारे में स्टडी करेंगे। आइए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है ब्रूनर्स जो डिस्कवरी लर्निंग थ्योरी है वो किससे इन्फ्लुएंस होकर आई है, वो जीन पियाजे और लाइव वाइगोत्स्की की जो थ्योरी है उन दोनों से इन्फ्लुएंस होकर जो है ब्रूनर ने अपनी डिस्कवरी लर्निंग थ्योरी दी है। ब्रूनर बिलीव करते हैं कि बच्चा जो है खुद के लिए ही सीखता है और अपने वातावरण से ही वो सीखेगा, यानी कि हमारे जो आसपास का एनवायरनमेंट है उसी से हम कुछ ना कुछ सीख रहे हैं और वो हम खुद सीख रहे हैं, यानी कि हमें कोई सिखा नहीं रहा उस चीज़ को। जिससे कि अगर हम कुछ बुरा होते हुए देख रहे हैं तो वहाँ से भी हम कुछ चीज़ें सीख रहे हैं, कुछ अच्छा होता हुआ भी देख रहे हैं तो वहाँ से भी कुछ अच्छी चीज़ें हम सीख रहे हैं और उनको अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि हम खुद से ही सीख रहे हैं अपने एनवायरनमेंट को देख के। ये हमारे जो ब्रूनर हैं वो मानते थे। जो भी हमारा वर्ल्ड है जिसको हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, यानी कि जो भी हमारे आसपास हो रहा है, जो हमारी लाइफ में हो रहा है, वो सब किसकी वजह से हो रहा है, हमारे माइंड की वजह से, यानी कि हमारे दिमाग की वजह से ही सारी चीज़ें हो रही हैं। जो वो सोचता है वैसा ही हम करने लग जाते हैं। यानी कि it believes that the world we experience is the product of our mind, यानी कि जो भी हमारे दिमाग में होगा वही हमारा वर्ल्ड होगा। उसी की वजह से जो है हम अगर नेगेटिव थॉट रखेंगे माइंड में तो हम नेगेटिव ही सोचेंगे और पॉजिटिव रखेंगे तो पॉजिटिव ही सोचेंगे। जो भी हम अनुभव करते हैं या सोचते हैं वर्ल्ड के बारे में, वो सब हमारे माइंड की वजह से ही हम सोच पा रहे हैं। यानी कि अगर माइंड किसी चीज़ को बोल रहा है ये चीज़ आपके लिए गलत है तो आप क्या है उसको कभी भी सही नहीं मान सकते। और जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, अल्कोहल जो है डेंजरस है हेल्थ के लिए, तो हम उसको अगर हमारा माइंड कहता है कि हाँ ये डेंजरस है तो हम उसको हमेशा पूरी लाइफ टाइम ही क्या है डेंजरस ही मानेंगे कि ये हम नहीं लेंगे। अगर हमारा माइंड बोलता है कि ये नहीं है डेंजरस तो यानी कि वो लोग यूज़ करने लग जाते हैं। तो यही हमारे माइंड का ही खेल है, ये हमारा एक प्रोसेस है जिसके थ्रू जो है हमारा माइंड बोलता है कि ये चीज़ अच्छी है और ये चीज़ बुरी है, ये चीज़ सही है, ये चीज़ गलत है। जीन पियाजे और लाइव वाइगोत्स्की के बीच में मैंने डिफरेंस दिया है। जीन पियाजे बोलते हैं, उन्होंने बात किसके ऊपर की है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट के बारे में। लाइव वाइगोत्स्की ने बात की है सोशल कल्चरल एस्पेक्ट्स के बारे में। नेक्स्ट आता है रोल ऑफ लैंग्वेज को इन्होंने इग्नोर कर दिया था जीन पियाजे ने। लाइव वाइगोत्स्की ने रोल लैंग्वेज को ही मेन माना है कि जो रोल है लैंग्वेज का, जो भाषा है हमारी, उसका ही मेन रोल रहेगा जब भी हम कुछ भी चीज़ें सीखेंगे। Development took place on the basis of physical environment.
जीन पियाजे पियाजे बोलते हैं कि जो भी हम सीख रहे हैं, जो हमारे अंदर डेवलपमेंट होगी वो किसकी वजह से होगी? हमारे आसपास के वातावरण की वजह से ही होगी। लाइव की बोलते हैं सोशल और कल्चरल भी उसको इन्फ्लुएंस करेगा, यानी कि सिर्फ फिजिकल इन्वायरमेंट नहीं, सोशल और कल्चरल इन्वायरमेंट जो हमारे आसपास का है वो भी डेवलपमेंट को इन्फ्लुएंस करेगा। ये एक छोटा सा डिफरेंस है। जब मैं इन दोनों की अलग से आपको थ्योरी कराऊंगी तो उसके अंदर अच्छे से क्लियर होगा। Now our next topic is what are the characteristics of Bruner's theory of cognitive development, यानी कि क्या विशेषताएं हैं ज्ञान संबंधित विकास की। अब हम इन बा-, इनके बारे में स्टडी करेंगे। सबसे पहले आता है according to him both the individual and social qualities develop by education. हमारी जो एजुकेशन है, जो भी हम पढ़ रहे हैं, उससे क्या होगा, हमारी सोशल क्वालिटीज़ डेवलप होंगी, साथ ही साथ हमारी इंडिविजुअल क्वालिटीज़ भी डेवलप होंगी, यानी कि हम इंडिविजुअली भी एक अपनी पर्सनैलिटी फॉर्म कर पाएंगे। The subject matter should be in a logical way by keeping the difficult level in mind. यानी कि जो भी हम सब्जेक्ट मैटर इसके अंदर सेट करेंगे, क्योंकि हमें क्या करना है, बच्चे के अंदर दोनों टाइप की क्वालिटीज़ को डेवलप करना है, तो उसके अकॉर्डिंग ही हम एक लॉजिकली वे में, यानी कि पहले हमें क्या सिखाना है, उससे बच्चा किस तरीके से नेक्स्ट टॉपिक सीखने में उसको हेल्प होगी, अब हम इनके बारे में देखेंगे। Now next one is subject is structured in such a way that the learner learns easily. यानी कि हम जो सब्जेक्ट का स्ट्रक्चर बनाएंगे, जो भी हम पढ़ा रहे हैं उसको इस तरीके से पढ़ाएंगे जिससे जो है बच्चा इजीली उसको सीख पाए, समझ पाए, सीख पाए। नेक्स्ट आता है this theory emphasized reinforcement after learning. ये हमारी जो थ्योरी है रीएनफोर्समेंट के ऊपर ज़्यादा ध्यान देगी। ये जो है बल वृद्धि यानी कि रीएनफोर्समेंट के ऊपर ध्यान देगी। बल वृद्धि जो है दो टाइप का होता है, नेगेटिव भी होता है और पॉजिटिव भी होता है। दोनों के अंदर डिफरेंस क्या होगा कि जो पॉजिटिव होगा, यानी कि आपने जैसे कि कोई टेस्ट दिया उसके अंदर जो है आपके 9 मार्क्स आए आउट ऑफ 10। अब जो है टीचर आपको पॉजिटिवली बोल रहा है कि आप 10 में से 10 भी ला सकते हैं अगर आप थोड़ी सी और मेहनत करें, यानी कि आपको क्या है पॉजिटिवली वो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, आपको जो है अच्छा बता रहे हैं कि आप और भी अच्छा कर सकते हैं, आपको ये भी कहा जा रहा है। अब नेगेटिव रीइंफोर्समेंट कैसे होगा कि जिससे कि इन्वायरमेंट हमारा ऐसा है जिसके अंदर हम बिल्कुल पढ़ नहीं पा रहे, लेकिन जो टीचर होता है वो आपको फिर भी बोल रहा है कि आप पढ़ो ताकि आप पेपर क्लियर कर पाएँ। यानी कि हमारा जो नेगेटिव रीइंफोर्समेंट है कि टीचर बोल रहा है कि अब बेशक इन्वायरमेंट हमारा जितना भी ख़राब है लेकिन आप फिर भी काम कर सकते हैं, वो क्या होगा हमारा नेगेटिवली रीइंफोर्समेंट।
नेक्स्ट आता है this theory emphasize upon the coordination among the past experience of the children and the content of the new subject. यानी कि ये थ्योरी जो है ज़्यादा ध्यान किस चीज़ के ऊपर दे रही है? कोऑर्डिनेशन के ऊपर, यानी कि तालमेल के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है कि जो हमारा पास्ट एक्सपीरियंस है, जो बच्चे सीख कर आए हैं और जो हमारा कंटेंट है, अब जो नया सब्जेक्ट जुड़ रहा है, जैसे कि हम जब फिफ्थ क्लास में होते हैं तो हमारे पास सोशल साइंस नहीं होता, लेकिन उसके बाद जो है हम नेक्स्ट सिक्स क्लास में होते हैं तो हमारे सोशल साइंस जो है नेक्स्ट नया सब्जेक्ट आ जाता है। फिर इसी तरीके से जब हम नाइन्थ में होते हैं तो हमारे इकोनॉमिक्स जो है नया सब्जेक्ट आ जाता है सोशल साइंस के अंदर। यानी कि जो हमारा पास्ट एक्सपीरियंस है अब हम उसका भी यूज़ करेंगे और साथ के साथ जो है नया जो कंटेंट हम पढ़ाने जा रहे हैं उसको भी अच्छे से बच्चों को लर्न करा पाएंगे। अब जो फिफ्थ क्लास में होते हैं तो हमें एसएस के बारे में कुछ नॉलेज नहीं होती, लेकिन जब हम स्टार्टिंग से पढ़ते हैं उसको तो हमें पास्ट के बारे में धीरे धीरे पढ़ाया जाता है। लेकिन जब हम हायर स्टडीज़ में करते हैं या फिर हम इलेवन ट्वेल्थ क्लास तक पढ़ते हैं तो वो जो एसएस है वो बहुत डीपली वे में हमें पढ़ाया जाता है। यानी कि जब हम सिक्स्थ क्लास में थे हमें जस्ट इंट्रोडक्शन ही दिया जाता है कि पहले ऐसा था ऐसा था, लेकिन जब हम ट्वेल्थ क्लास तक पहुंच जाते हैं तो उस टाइम पर हमें जो है रणनीति जो थी वो कौन कौन सी चीज़ें फॉलो कर रहे थे उन सब के बारे में भी पढ़ाया जाता है। यानी कि हमारा जो पास्ट एक्सपीरियंस था उसको भी हम यूज़ करेंगे, साथ के साथ जो नया कंटेंट होगा उसको भी हम जोड़कर बच्चों को पढ़ाएंगे। ये सब जो है विशेषताएं थी हमारी ब्रूनर्स कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी की। Now next topic is what are the Bruner's discovery learning strategies, यानी कि क्या-क्या हम स्ट्रेटजी अपनाएंगे जिसके थ्रू जो है हम ब्रूनर जो चाहते थे उस तरीके से हम काम कर पाएँ। सबसे पहले आता है ये टीचर्स को गाइड करता है कि बच्चों को एंकरेज करें, ज़्यादा से ज़्यादा वो डिस्कस कर पाएँ एक दूसरे के साथ। उनको बोला जाए कि आप क्वेश्चन पूछें, उनका आंसर जानें, यानी कि उनको बोला जाएगा कि आपको अगर किसी भी टॉपिक के अंदर प्रॉब्लम है तो आप टीचर से क्वेश्चन पूछें ज़्यादा से ज़्यादा। उनको यूज़फुल information दो when the student need help. अब कोई बच्चा है वो वेकेशन पे गया हुआ था, मतलब हॉलीडे पे गया हुआ था, मान लेते हैं लीव पे, अब वो वापस आ रहा है तो वो क्या है पूछ रहा है कि लास्ट फाइव या सिक्स डेज़ में टीचर्स ने क्या कराया, यानी कि टीचर जो है बच्चे को हेल्प करे उस वाले पार्ट को कवर कराने में और उसको जो भी सोर्स की ज़रूरत है, यानी कि जैसे कि बुक्स की ज़रूरत है, नोट्स की ज़रूरत है, तो वो सारी चीज़ें बच्चे को अवेलेबल कराए। नेक्स्ट आता है direct discussion towards useful outcome. अगर हम डायरेक्टली एक दूसरे के साथ यानी कि टीचर और स्टूडेंट इकट्ठा ही बैठकर डायरेक्टली हम बातचीत कर रहे हैं, हमारे वर्ड्स देख रहे हैं, यानी कि वो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं एक दूसरे को, तो वहाँ से हम ज़्यादा से ज़्यादा सीख पाएंगे। Monitor the flow of idea and activities in the classroom.
टीचर को हमेशा ध्यान देना चाहिए कि किस तरीके से क्लासरूम का इन्वायरमेंट चल रहा है, क्या बच्चे जो है फ़्लो में सीख पा रहे हैं या नहीं सीख पा रहे। अब कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो टीचर जैसे ही ब्लैक बोर्ड पे लिखेगा वो आंसर देना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो आंसर नहीं दे पाते, यानी कि चीज़ें जो है फ्लो में नहीं चल रही, हमें वो चीज़ भी नोटिस करनी होगी। नेक्स्ट है it should answer student question. Teacher को अगर कोई बच्चा क्वेश्चन पूछ रहा है तो उसका आंसर ज़रूर देना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने जैसे कि एक ही क्वेश्चन जो है तीन बच्चों ने पूछा है, लेकिन जो उसका मीनिंग है आपके अकॉर्डिंग सेम है, लेकिन बच्चों ने क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा चेंज करके पूछा है, तो आप ऐसे नहीं कहेंगे कि मैंने जो लास्ट में एक्सप्लेन किया है वही इसके अंदर अप्लाई होगा, आपको थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन करना होगा। ये सब जो है हम स्ट्रेटजीज फॉलो करेंगे डिस्कवरी लर्निंग कराते हुए। नेक्स्ट टॉपिक आता है कि क्या-क्या इसके बेनिफिट्स हैं, यानी कि क्या-क्या फ़ायदे हैं डिस्कवरी लर्निंग के। Knowledge that produced through discovery is easy to remember and more easy to recall. यानी कि जो भी हम खुद से डिस्कवर करते हैं, किसी भी चीज़ को खोजते हैं, तो वो चीज़ को हम आसानी से जल्दी से लर्न कर पाते हैं। और साथ के साथ जब भी, भी हमें ज़रूरत होती है, तो जैसे कि अगर मैं आपको कुछ बता रही हूँ या फिर आपने कुछ खुद से सर्च किया है, तो आपने जो खुद से सर्च किया है उसके अंदर आपने ज़्यादा माइंड लगाया है, जबकि जो मैंने बताया है उसमें आपका माइंड ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ। तो जब आप दस दिन बाद उन्हीं दोनों चीज़ों को याद रखेंगे तो आपने जो खुद से अपनी मेहनत से जो चीज़ लर्न की थी आपको वो ज़्यादा याद पाएगी, ना कि जो मैं आपको बता रही थी। तो यही होता है कि अगर हम डिस्कवरी के थ्रू पढ़ेंगे तो हम आसानी से और जल्दी से रिकॉल कर पाएंगे। नेक्स्ट आता है opportunities to learn the heuristic of the discovery, यानी कि अनुमान लगाने में भी हेल्पफुल है। ये हमें क्या है, अपॉर्चुनिटीज़ दे रही है, मीन्स अवसर दे रही है हमें कि आप अनुमान लगा सकते हैं जो भी आप खोज कर रहे हैं। नेक्स्ट है the discovery learning helps the children in the process of memorization, यानी कि याददाश्त का जो प्रोसेस है उसके अंदर भी हमारी डिस्कवरी लर्निंग फ़ायदेमंद है। नेक्स्ट है help in shifting from intrinsic reward to extrinsic reward, means जो डिस्कवरी लर्निंग है वो हमें आंतरिक पुरस्कार से बाहरी पुरस्कार की तरफ लेकर जाएगी। इंट्रिंस होते हैं यानी कि खुद से ही आप मोटिवेट होते रहेंगे, मुझे ये अचीव करना है, फिर आपको अलग-अलग आप अपने आप को रिवॉर्ड देते रहेंगे। एक्सट्रिंग्स होता है यानी कि आपको टीचर कहेगा कि अगर आपके टेन में से टेन मार्क्स आए तो मैं आपको क्या है चॉकलेट दूंगा, यानी कि वो एक्सट्रिंग्स रिवॉर्ड है, आप उसके लिए फिर मेहनत करेंगे। नेक्स्ट आता है help students to learn more and more, यानी कि बच्चों को मदद मिलती है अगर वो डिस्कवरी लर्निंग से सीखना चाह रहे हैं।
Next one is help in learning new concept. अगर कोई भी आप नई चीज़ बच्चों को सिखाना चाह रहे हैं तो अगर आप डिस्कवरी लर्निंग का प्रोसेस फॉलो करेंगे, उसके थ्रू अगर आप बच्चों को सिखाएंगे तो वो ज़्यादा अच्छे से सीख पाएंगे उस चीज़ को। नेक्स्ट टॉपिक आता है purpose of discovery learning. First one is develop effective way of working in a team. अगर आप ग्रुप में बनाकर समूह में अगर काम करेंगे तो उससे जो है आप जल्दी से नई चीज़ को खोजबीन कर पाएंगे। नेक्स्ट आता है instinct reward motivate the student. जब हम अंदर की अपने आप को ही अचीव करने के लिए किसी चीज़ को बोलेंगे तो हम मोटिवेट भी होते चले जाएंगे। यानी कि अब जैसे मैं अपने आप को बोल रही हूँ कि सेवेंटी मार्क्स आपको लेने हैं तो मैं अंदर से भी अपने आप को मोटिवेट कर रही हूँ, उसकी हेल्प से मैं आगे स्टडी कर पा रही हूँ। स्टूडेंट आर एक्टिवली इन्वॉल्व, बच्चे जो है इसके अंदर एक्टिवली इन्वॉल्व रहेंगे, यानी कि वो कुछ खोजबीन करते रहेंगे time to time. Skill and concept learned in discovery lesson are more meaningful to the student. ये बात आपको बार बार रिपीट कराई जा रही है कि जो भी हम डिस्कवरी लर्निंग के थ्रू सीखेंगे वो हमारे ज़्यादा लंबे समय तक रहेगी, वो चीज़ हम और आसानी से उसको याद भी रिकॉल भी कर पाएंगे, यानी कि जब भी, भी हमें ज़रूरत होगी हम उस चीज़ को दोबारा से रिकॉल करेंगे। नेक्स्ट आता है increase student ability to analyse, synthesize and evaluate the information. यानी कि जो भी हमारी एबिलिटी होती है स्टूडेंट के अंदर, मतलब एनालाइज करने की, यानी कि किसी चीज़ के बारे में पता लगाने की। अब एनालाइज मतलब कि हम अगर क्लासरूम के अंदर नॉर्मल एग्जांपल लें, जिसे कि हमें ये देखना है कि एक आपको क्लासरूम के अंदर एंट्री कराई जाती है और उसके अंदर बहुत सारे स्टूडेंट हैं। अब आपको बोला जाता है कि इसमें कितने आप मतलब कि प्रोबेबिलिटी बताओ कि कितने स्टूडेंट जो है गर्ल्स हैं और कितने क्या है बॉयज़ हैं, यानी कि आप अनुमान उसमें कितना लगा पा रहे हैं। सिंथेसाइज एंड एवल्यूट information, यानी कि जो भी हम संश्लेषण या मूल्यांकन हम उसका कितना अच्छे से कर पा रहे हैं वो हमारे क्या है इंक्रीज होता हुआ चला जाएगा अगर हम डिस्कवरी लर्निंग का यूज़ करेंगे। Student will learn some procedure, क्योंकि हमें खोज करनी है यानी कि हम कुछ सर्च करने जा रहे हैं तो उसके लिए हमें क्या होगा, एक प्रोसेस तो फॉलो करना ही होगा। Help students in finding out patterns in abstract and concrete situation. Means जो भी हमारी सरल या फिर ठोस स्थिति है उसके अंदर किस तरीके से जो है बच्चे काम कर पाएंगे वो एक अपना ही पैटर्न फॉलो कर पाने में हेल्प करेगा हमें डिस्कवरी लर्निंग। ये हमारे जो है पर्पसेस का टॉपिक कंप्लीट होता है कि क्या-क्या हमारे डिस्कवरी लर्निंग के पर्पसेस हैं। नेक्स्ट टॉपिक आता है educational implication of Bruner's theory. Educational implication है कि हम कहाँ कहाँ पर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि हमारा पर्पस क्या है एजुकेशन का, यानी कि हम शिक्षा दे ही क्यों रहे हैं। स्पाइरल curriculum, यानी कि हमारा curriculum जो है वो हमारा जो पाठ्यक्रम है वो किस तरीके का है। नेक्स्ट आता है डिस्कवरी लर्निंग, यानी कि क्या हमें किस तरीके से बच्चे को सिखाना है। Models of mode of representation, हम किस तरीके से बच्चों को समझाएंगे कि क्या हम मेथड यूज़ करें जिससे उनको सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। स्पीडिंग अप कॉग्निटिव डेवलपमेंट, यानी जो हमारा संज्ञानात्मक पक्ष है उसकी डेवलपमेंट में हमें तेज़ी लानी होगी। कंप्यूटर्स का हम यूज़ करेंगे, टीचर्स का अलग-अलग रोल रहेगा जब वो डिस्कवरी लर्निंग के थ्रू बच्चों को पढ़ाएंगे। तो ये इस तरीके से जो है हम एजुकेशन के अंदर इम्प्लाई कर सकते हैं। ये हमारा पर्पज़ हमें पता होना चाहिए, curriculum हमें पता होना चाहिए, कौन से मेथड का हम यूज़ करना चाह रहे हैं, किस तरीके से हम बच्चों को कन्वे करना चाहते हैं, हम किसी भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ का इस्तेमाल करके बच्चों को कुछ सिखाएंगे, और टीचर का ही सबसे अहम रोल रहेगा। Now next topic is Bruner agrees and disagree with पियाजे, यानी कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें थी जिनसे ब्रूनर ने कुछ सीखा और किस किस चीज़ के ऊपर वो डिसएग्री थे उनसे, मतलब कि उन्होंने उसकी चीज़ को नहीं माना। सबसे पहले आता है एग्री विद पियाजे एंड डिसएग्री। ये मैंने अलग-अलग आपको लिख कर दिया है, आप चाहें तो इनको सीक्वेंस में लिख सकते हैं। सबसे पहले हम एग्री विद के बारे में पढ़ेंगे कि किन किन पक्षों में जो है वो पियाजे के साथ थे। सबसे पहला था children are pre adapted to learning, बच्चे पहले से ही जानना चाहते हैं, वो कुछ सीखना चाहते हैं, इस बात से वो पियाजे से एग्री कर रहे थे। हैव ए नेचुरल क्यूरियोसिटी, उनके अंदर जानने की इच्छा जो है वो पहले से ही नेचुरल प्रोसेस है, मीन्स प्राकृतिक रूप से बच्चा जो है जानना चाहता है किसी चीज़ को। Cognitive structure develops over the time, जो हमारा संज्ञानात्मक पक्ष होता है वो धीरे धीरे टाइम जैसे जैसे बीतेगा हम जो है सीखते हुए चले जाएंगे सारी चीज़ें। चिल्ड्रन के are active participant in learning process, पियाजे भी यही मानते थे कि बच्चे जो है एक्टिव रहेंगे क्लास के अंदर तभी वो ज़्यादा सीख पाएंगे, और यही चीज़ जो है ब्रूनर ने मानी है कि बच्चे अगर एक्टिवली पार्ट लेंगे तो वो ज़्यादा जल्दी सीखेंगे। अब जो है पियाजे से ब्रूनर डिसएग्री क्यों थे? First one is development is a continuous process not a series of stage. पियाजे ने जो है सीरीज़ के अंदर उसको डिवाइड किया था कि बच्चा इतनी एज में होगा तो ये डेवलप होगा, उसके अंदर ये होगा तो फिर ये होगा, जबकि ऐसा नहीं है। एक सीरीज़ में हम जब तक बूढ़े होते हैं उस टाइम तक हम कुछ ना कुछ डेवलपमेंट करते रहते हैं। Development of language is a cause not a consequences of cognitive development.
जो हमारी डेवलपमेंट होती है भाषा की, वो एक कारण है, लेकिन ऐसा नहीं है कि संज्ञानात्मक डेवलपमेंट हमारी जो है वो किसकी वजह से होगी, लैंग्वेज की वजह से। इस चीज़ में जो है वो डिसएग्री कर रहे हैं। Next one is involvement of adult make a big difference in peers. अगर जो बड़े, उनसे बड़े बच्चे, यानी कि जैसे कि फर्स्ट सेकंड के बच्चों के कंपैरिजन में अगर पी जो उनके अडल्ट हैं, मान लेते हैं सेवन्थ एट्थ क्लास के हैं, तो उनका भी इन्फ्लुएंस जो है ज़्यादा पड़ता है अगर वो उनसे इंटरेक्ट करते हैं। Next one is you can speed cognitive development. पियाजे ने जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है उसको स्टेजेस में बांटा है कि इस स्टेज के अंदर इतना पोर्शन हमारा डेवलप हो जाएगा हो जाएगा। लेकिन ब्रूनर कहते हैं कि हम कॉग्निटिव डेवलपमेंट को एक स्पीड से भी क्या है कवर कर सकते हैं। कोई बच्चा ऐसा होता है कि जो दो साल का होगा वो तभी बोलना स्टार्ट करेगा, कोई बच्चा ऐसा होगा कि वो पाँच साल का होते हुए भी दो साल वाले के कंपैरिजन में नहीं बोल पा रहा। यानी कि कुछ ना कुछ हम चेंज देखने को मिलता है स्टूडेंट्स के बीच में, और यही इन चीज़ों की वजह से ये जो ब्रूनर थे वो पियाजे से डिसएग्री करते थे। ये हमारा जो है ब्रूनर्स डिस्कवरी लर्निंग थ्योरी जो है वो कंप्लीट होती है। होप सो आपको अच्छे से समझ आई होगी कि किस प्रकार से ब्रूनर ने जो है डिस्कवरी लर्निंग को इम्पोर्टेंस दी है एजुकेशन में। Thanks for watching.